में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव होने हैं। पहले चरण के लिए आज पंचायत चुनाव के रण में दावेदारों के चेहरे साफ हो जाएँगे। यहाँ आपको बता दें कि आज पहले चरण के चुनाव के लिए नामांकन दाखिल करने के लिए अंतिम दिन है और कब तक ये नामांकन दाखिल किए जा सकते हैं, क्या पूरी प्रक्रिया है इस चुनाव को लेकर और क्या कुछ तैयारियाँ चुनाव आयोग द्वारा की गई है इस बहुप्रतीक्षित चुनाव को लेकर, इस विषय में ज्यादा जानकारी के लिए इंदौर से हम जुड़ने जा रहे हैं हमारे संवाददाता प्रवीण सावंत जी के साथ।
जी।
उनके साथ मौजूद रहेंगे बातचीत के लिए उप जिला nirvachan adhikari प्रतुल सिन्हा जी, जिनसे भी हम बात करेंगे।
जी।
लेकिन सबसे पहले प्रवीण जी आपसे जानना चाहेंगे, आज अंतिम दिन है, कई सारी स्थितियाँ आज स्पष्ट हो जाएँगी, क्या कुछ कहेंगे इसको लेकर, क्या कुछ तैयारियाँ हैं?
जी। जी देखिए, बिल्कुल आज अ, त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर जो नामांकन की प्रक्रिया है पहले चरण की, उसका आज अंतिम दिन है।
जी जी।
आज अ, जो है अब तक इंदौर जिला पंचायत पे अगर हम बात करें तो पाँच नामांकन दाखिल हुए हैं और इंदौर जनपद पर अगर हम बात करें तो वहाँ भी पाँच नामांकन दाखिल हुए हैं।
जी। जी।
चुनाव की पूरी तैयारियाँ हो चुकी है, लेकिन थोड़ी सी असमंजस की स्थिति है। आयोग के नए निर्देश हैं, इस पर क्या कुछ नए निर्देश है इसके लिए हम चर्चा के लिए उपलब्ध है हमारे साथ उप जिला nirvachan adhikari Pratul Sinha ji.
जी। जी। जी।
Sir, आ, आ, हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के बाद आयोग ने निर्देश में परिवर्तन किया, क्या कुछ परिवर्तन है?
माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के अनुक्रम में आ, जो अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षित सीटें थी उनके निर्वाचन प्रक्रिया को स्थगित कर दिया गया है। और इसका प्रभाव ये पड़ा है कि इंदौर जिले में जहां कुल सत्रह सीटें जिला पंचायत के लिए हैं, उनमें से चार सीट जो अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षित थी उन पर निर्वाचन की प्रक्रिया स्थगित हो गई है। इसी प्रकार पहले जहां पर सौ सीटों के लिए जनपद पंचायत के लिए निर्वाचन हो रहे थे, वहां अब 76 और सरपंच के लिए अब दो सौ तीन सौ नौ के स्थान पर दो सौ इकतीस और 945 पद इस प्रकार पंच के हैं जहां पर कि निर्वाचन की प्रक्रिया स्थगित हो गई है और इन स्थानों के लिए अब नाम निर्देशन पत्र अभी प्राप्त नहीं किए जा रहे हैं। जो आयोग के निर्देश थे उसके अनुक्रम में यदि कोई नाम निर्देशन पत्र पहले प्राप्त हो गए हैं तो उन्हें सुरक्षित रखा जा रहा है और नया कोई आवेदन नाम निर्देशन पत्र नहीं लिया जा रहा है अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए।
सर, अगर आप जिले में बात करें तो क्या स्थिति हो गई कि पहले चार हज़ार कुछ वार्ड थे आ, जो पंच सरपंच के थे, उसके अलावा जनपद के सौ हैं और सत्रह ये थे, तो अब ओवरऑल कितने लेस हो गए हैं इसमें से?
और देखिए, जैसा मैंने बताया 945 पंच पद के कम हुए हैं, तो वहाँ अब तैंतालीस सौ साठ की जगह चार तीन छः शून्य की जगह चौंतीस सौ पंद्रह पद के लिए निर्वाचन हो रहे हैं। तीन सौ नौ पद सर, सरपंच के थे, जिसमें से 78 पद कम हो गए हैं और इस प्रकार 231 सरपंच पद के लिए हो रहे हैं और 24 और 4 जिला पंचायत और जनपद पंचायत के पदों की संख्या कम हो गई है, जिनका निर्वाचन अब भी नहीं हो रहा है।
सर, ओवरऑल हमने तैयारियाँ क्या की थी, अब तक क्या-क्या तैयारियाँ की जा चुकी है त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर?
त्रिस्तरीय पंचायत निर्वाचन के लिए इंदौर जिले में लगभग सभी तैयारियाँ पूरी हो गई हैं। ईवीएम जो कि जिला पंचायत और जनपद पंचायत के जो निर्वाचन होने हैं वो ईवीएम के माध्यम से होने हैं, वो हमारे पास पर्याप्त संख्या में उपलब्ध हैं। एफएलसी हम करा चुके हैं और कल इनके रैंडमाइजेशन की कार्रवाई भी ऑब्जर्वर डीओ के उपस्थिति में की जानी है।
प्रवीण जी,
इसके अतिरिक्त जो निर्वाचन की अन्य सामग्री है वो भी हमारी पूरी तरीके से तैयारी है। नाम निर्देशन पत्र का जैसा कि आप सभी को जानकारी है, आज अंतिम दिवस है। हमने अभ्यर्थी को किसी प्रकार की कठिनाई नहीं हो इसके लिए विशेष व्यवस्था की है। अंदर जाकर आप देखेंगे, हमने बैरिकेड्स वगैरह भी लगाए हैं। चूँकि अभी तक जो है काफ़ी कम संख्या में नाम निर्देशन पत्र प्राप्त हुए हैं, तो हमारा ऐसा मानना है कि आज काफ़ी संख्या में नाम निर्देशन पत्र प्राप्त होंगे, तो उसके लिए हमने विशेष रूप से तैयारी की है।
जी।
और जो विभाग है जहां से अदेयता प्रमाण पत्र जारी होना है, उनसे भी हमने रिक्वेस्ट किया है कि विशेष व्यवस्था करें ताकि अभ्यर्थियों को कम से कम कठिनाइयों का सामना करना पड़े।
प्रवीण जी, जी जी, कोरोना काल के बाद लगातार जो है ये चुनाव टलते जा रहे थे और अब जब स्थिति स्पष्ट हुई तब ये नया घमासान जारी हो गया ओबीसी आरक्षण को लेकर।
जी, दीपिका कुछ जानना चाहती है। जी।
लेकिन अगर हम बात करें पंचायत चुनाव और जो अन्य चुनाव होते हैं लोकसभा या विधानसभा चुनाव, कितने अलग इसके लिए व्यवस्थाएं की जाती है, कितना कुछ रिस्पॉन्स इन दोनों चुनावों के बीच में हमें अलग-अलग देखने को मिलता है, क्या कुछ डिफरेंस तैयारियों को लेकर देखने को मिलता है, क्या कुछ स्तर होता है, हम जानना चाहेंगे हमारे मेहमान से।
जी। जी, जी। जी। सर, दीपिका जी जानना चाहती कि निगम चुनाव, लोकसभा चुनाव, विधानसभा चुनाव, इन सबसे कितना इतर होता है पंचायत चुनाव?
देखिए, पंचायत चुनाव चूँकि एकदम ग्रास रूट लेवल पे होता है तो चैलेंजेस बहुत ज़्यादा होते हैं, अभ्यर्थियों की संख्या बहुत ज़्यादा होती है और इन्हीं के दृष्टिगत हम लोगों ने ये प्रयास किया है कि इस बार हमने डिसेंट्रलाइज कर दिया है। लोकसभा और विधानसभा में पूरी व्यवस्था हम इंदौर से करते हैं, अभी भी हमने की है, ट्रेनिंग वगैरह हम सेंट्रलाइज दे रहे हैं, लेकिन जो स्ट्रांग रूम बनाए गए हैं, जो कंट्रोल रूम है जहां पर काउंटिंग होगी, ये सभी जनपद पंचायत क्षेत्र में अलग-अलग किया है। महू में डॉक्टर अंबेडकर नगर महू में भेरूलाल पाटीदार कॉलेज में हमने स्ट्रांग रूम बनाया है और वहीं पर काउंटिंग करेंगे। इसी प्रकार देपालपुर में जो मॉडल हायर सेकेंडरी स्कूल है, वहाँ सांवेर में डिग्री कॉलेज और इंदौर जनपद के लिए हम लोग जो स्ट्रांग रूम बना करके और काउंटिंग की कार्रवाई करने जा रहे हैं वो अटल बिहारी कॉलेज परिसर से होगा। तो ये मेजर चेंजेज है जहां पर कि हमने सेंट्रलाइज व्यवस्था, सामग्री वगैरह हम बना करके दे रहे हैं सभी रिटर्निंग अधिकारियों को। सामग्री का डिस्ट्रीब्यूशन और वापसी वो यहाँ से होंगी। बाकी काफ़ी व्यवस्थाएं, डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह की व्यवस्था, सॉरी, जनपद पंचायत के स्तर पर ही होगी। जैसा कि मैंने आपको चार जगह का नाम बताया, वहीं से सामग्री वापसी और ये होगी। बाकी व्यवस्थाएँ सेंट्रलाइज्ड हैं।
सर, हमने देखा है ये कोरोना काल के दौरान जब पिछली बार उपचुनाव हुए थे उस दौरान उस दौरान कोरोना प्रोटोकॉल का विशेष ध्यान रखते हुए सारी व्यवस्थाएँ की थी। अभी भी ओमिक्रॉन का खतरा पूरे देश में है, हालाँकि मध्य प्रदेश और इंदौर में ओमिक्रॉन से ग्रसित एक भी मरीज नहीं मिला है, लेकिन फिर भी हमारी क्या तैयारियाँ हैं?
कोविड एक बहुत बड़ी चुनौती है आ, पूरे देश के लिए और जिला प्रशासन ने भी अभी तक इसके लिए पर्याप्त व्यवस्था की हुई है। निर्वाचन जहाँ पर काफ़ी संख्या में अभ्यर्थी होंगे और प्रचार प्रसार के दौरान एक दूसरे के संपर्क में आने की संभावना भी रहेगी, तो निर्वाचन के दौरान तो जिस प्रकार से अभी सांवेर उपचुनाव में व्यवस्था की गई थी, सभी जो निर्वाचन के लिए मतदान दल गठित किए गए थे उनको विशेष व्यवस्थाएँ, पीपी किट और अन्य सभी सामग्री दी गई थी और जो मतदाता मतदान केंद्र पे जा रहे थे उनके लिए भी विशेष रूप से व्यवस्था की गई थी। इसी प्रकार की कई व्यवस्थाएँ पंचायत निर्वाचन के दौरान भी आपको देखने को मिलेंगी। अभी तक जो हम लोगों का अनुभव रहा है, चूँकि नॉमिनेशन पेपर अभी फाइल हो रहे हैं और प्रतीक चिन्ह का आवंटन 23 तारीख को होगा, तो प्रचार प्रसार की कार्रवाई जो है इसके बाद ही प्रारंभ होगी और जो रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं वो भी निरंतर अभ्यर्थियों से इस बात के लिए प्रयास करेंगे और उन्हें समझाइश देने की कोशिश करेंगे कि वे कोविड प्रोटोकॉल का पूरी तरीके से पालन करें।
जी। सर, आरक्षण की स्थिति को लेकर ये सब हुआ है कि जो ओबीसी है उनको अभी रोका गया है, तो क्या कुछ आयोग से निर्देश है आरक्षण को लेकर या अभी हाईकोर्ट के जो चल रहा है मामला उसके तहत अभी रुकी हुई प्रक्रिया?
माननीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्देश के अनुक्रम में राज्य nirvachan आयोग द्वारा अभी अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए निर्वाचन की प्रक्रिया को स्थगित किया गया है और जैसे ही आयोग से कोई निर्देश प्राप्त होता है उसके बाद फिर से इस प्रक्रिया को जिस भी स्वरूप में जो भी निर्देश होंगे उसके अनुरूप निर्वाचन की प्रक्रिया को पूरा कराया जाएगा।
लेकिन सर, आज देख रहे हैं कि आज जैसे अंतिम दिन है, बहुत चुनौती है आज भी, क्योंकि सभी जगह बहुत कम नॉमिनेशन हुआ है, तो हमने क्या स्टाफ अन्य दिनों की भांति आज बढ़ाया है, क्योंकि यह टोकन सिस्टम की भी हम रखेंगे, जो लेट आए तीन बजे तक आए उनको हम टोकन देखें, क्योंकि लंबी कतारें लगेंगी।
देखिए, इसमें जो व्यवस्था होती है, तीन बजे के आसपास जितने भी अभ्यर्थी होते हैं उनको एक परिसर में या कमरे में ले लिया जाता है और उन्हें वहीं बिठाकर जितने भी अभ्यर्थी रह जाते हैं तीन बजे के बाद भी उनके नॉमिनेशन पेपर लिए जाते हैं। इम्पॉर्टेंट ये है कि जो भी अभ्यर्थी है उनके पास डॉक्यूमेंट पूरे होने चाहिए।
यहाँ भी हमने जिला पंचायत के लिए ये व्यवस्था की है कि जो भी अभ्यर्थी आएँगे उन्हें हम कक्ष क्रमांक 102 में तीन बजे के आसपास ले जाएँगे। इसी प्रकार जो जनपद पंचायत के अभ्यर्थी होंगे उनके लिए भी हमने बैरिकेड लगाकर एक परिसर क्रिएट किया है, जहाँ पर तीन बजे के लगभग अनाउंसमेंट के बाद हम उनको एक साथ ले लेंगे। उनके बैठने की व्यवस्था की गई है और एक एक करके उनके नॉमिनेशन पेपर लेंगे। जो दल उनके नॉमिनेशन पेपर की जांच कर रहा है या मतदाता सूची दिखा रहा है, इनकी संख्या में भी हमने इजाफा किया और कम से कम दो गुना कर लिया है जो जांच करने वाले दल हैं। तो हमारी व्यवस्थाएं पूरी तरीके से हैं।
प्रवीण जी।
सर, आज नॉमिनेशन के बाद इसके बाद क्या प्रक्रिया पूरी की जाएँगी? तेईस को तो हम चुनाव चिन्ह आवंटित करेंगे, लेकिन आज से और तेईस के बीच में और क्या प्रक्रिया?
आज तीन बजे अंतिम हो जाएगा जो नॉमिनेशन पेपर भरे जाएंगे। उसके बाद कल 21 तारीख को जो रिटर्निंग ऑफिसर हैं उनके कार्यालय में ही नॉमिनेशन पेपर्स की स्क्रूटनी होगी। तेईस तारीख को साढ़े दस से तीन बजे तीन बजे तक अभ्यर्थी जो है वो अपना नॉमिनेशन नॉमिनेशन पेपर वापस ले पाएंगे और तीन बजे के बाद निर्वाचन प्रतीक चिन्ह का आवंटन करने की कार्रवाई प्रारंभ हो जाएगी।
जी प्रवीण जी, दलगत राजनीति से इतर होते हैं अगर हम बात करें पंचायत चुनावों की, और कहीं ना कहीं लेकिन फिर भी अप्रत्यक्ष रूप से जो मुख्य राजनीतिक दल होते हैं उनका सपोर्ट जो अभ्यर्थी होते हैं, जो उम्मीदवार होते हैं उन्हें मिलता रहता है।
जी दीपिका जी, आप कुछ जानना चाह रहे थे?
कितना कुछ प्रभाव जो सत्ता पक्ष है या जो विपक्ष है उसका कितना दबाव या प्रभाव इन चुनावों पर देखने को मिलता है, और क्या अधिकारी इससे आ, उन पर भी इसका प्रभाव पड़ता है?
जी जी। जी दीपिका जी जानना चाहती ये पंचायत चुनाव जो है वो राजनीतिक पार्टियों के तहत नहीं लड़े जाते हैं, इंडिविजुअल होते हैं, हालांकि फिर भी कोई ना कोई अपना कैंडिडेट रहता है, तो कहीं ना कहीं सत्ता पक्ष और विपक्ष उसको लेकर रहता है। कई बार ऐसी स्थिति होती है कि विरो विपक्ष जो है वो लगातार कंप्लेंट करता है, इनमें पंचायत चुनाव में भी इस तरह की स्थितियां रहती है?
देखिए, पंचायत चुनाव दलीय आधार पर नहीं होता है और फिर भी जो शिकायतें हैं उनके निराकरण के लिए हमने व्यवस्था की हुई है। यदि किसी अभ्यर्थी द्वारा या जनप्रतिनिधि द्वारा या दलीय आधार पर भी कोई शिकायत हमको प्राप्त होती है तो निश्चित रूप से न केवल हम उनको अटेंड करेंगे बल्कि उनके निराकरण की कार्रवाई भी करेंगे। और इसके लिए हमारा एक विशेष कक्ष बना हुआ है जहां पर हमने नोडल अधिकारी की नियुक्ति की है और उसके माध्यम से जो जनपद स्तर है हमारा, जहां पर चारों रिटर्निंग अधिकारी बैठे हुए हैं, उनके पास अपने अपने दल हैं और इन शिकायतों के निराकरण की कार्रवाई की हमारी विशेष व्यवस्था है।
सर, जिस तरह से लोकसभा, विधानसभा, निगम चुनाव में खर्च की लिमिट होती, पंचायत चुनाव इसमें है, परिधि में आता है या इससे छूट है?
पंचायत निर्वाचन में अभी ऐसे कोई लिमिट नहीं है।
तो वो हम उसके बाद भी निगरानी रखते हैं कहीं कोई ऐसा कर रहा हो तो?
देखिए, चूँकि ये बहुत छोटे लेवल पर होता है तो बहुत ज़्यादा खर्च जैसी स्थिति तो नहीं होती है, बट हाँ, हमारी नज़रें ज़रूर होती हैं और खर्च के संबंध में या किसी अन्य प्रकार की अनियमितता या मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के वायलेशन के संबंध में यदि कोई शिकायत प्राप्त होती है तो हम उस पर एक्ट करते हैं।
जी।
तो बिल्कुल दीपिका, जिस तरीके से प्रतुल सिन्हा जी ने पूरी जानकारी दी है जिला पंचायत, जनपद के और पंच सरपंच के चुनाव को लेकर, तो ये महत्वपूर्ण है।
जी। जी।
अब आज अंतिम दिन है, आज अंतिम दिन जितने नामांकन दाखिल होंगे और ये व्यवस्था भी की गई है कि अगर तीन बजे तक जितने जो उम्मीदवार आते हैं उन्हें एक अनाउंसमेंट के बाद एक बैरिकेटेड परिसर में रखा जाएगा और उनके नामांकन अगर रात को आठ बजे तक भी लिए जाने हो तो वो व्यवस्थाएँ वहाँ रखी गई है ताकि उम्मीदवारों को किसी तरह की परेशानी न हो, क्योंकि आज जो है वो हौच-पौच की स्थिति रहेगी।
जी। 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 जी।
इंदौर जिले में हमने बात करी, जिला पंचायत के मात्र पाँच नामांकन आए हैं, जबकि अब ओबीसी के हटने के बाद भी लगभग चौदह जो है वो पद हैं और चौदह पदों के लिए लगभग सत्तर से अस्सी नामांकन होने की उम्मीद है।
जी। जी।
तो ऐसे में पाँच ही आए हैं तो पिचहत्तर सिर्फ जिला पंचायत में आएँगे। उनकी स्क्रूटनी करना, उनकी जाँच करना, आवेदन की ओर लेना, ये सारी प्रक्रिया में लंबा समय लगेगा।
जी, जी। जी।
तो ऐसे में अधिकतर जगह जो है वो स्टाफ बढ़ा दिया गया है, स्क्रूटनी के लिए बढ़ा दिया गया है, बैरिकेटिंग कर दी गई है।
जी।
उम्मीदवारों को जो नामांकन भरने आ रहे हैं उन्हें किसी तरह की परेशानी ना हो, इसकी सारी व्यवस्थाएँ की गई है।
जी।
और अगर तीन बजे बाद भी, तीन बजे बाद कोई आता है तो उसे लौटा दिया जाएगा।
जी।
तीन के पहले लेकर उन्हें टोकन सिस्टम या परिसर में बिठाया जाएगा और फिर अगर वो रात को आठ बजे नौ बजे तक भी उनके आवेदन होते हैं तो वो प्रक्रिया जारी रहेगी।
जी। जी। जी, तो आज अंतिम दिन कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि सारी स्थिति साफ हो जाएगी, कितने दावेदार चुनावी मैदान में होना है और क्या कुछ आ, आ, इस पंचायत चुनाव में हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि पहले चरण के चुनाव के लिए आज मतदान, आज नामांकन का अंतिम दिन है, तीन बजे तक का समय दिया गया और कहीं ना कहीं तीन बजे बाद या शाम तक ये स्थिति साफ हो पाएगी। जी धन्यवाद प्रवीण जी इस विषय पर हमसे जुड़ने के लिए।
जी।
तो ये इंदौर से हमारे साथ जुड़े थे हमारे संवाददाता प्रवीण सावंत जी, जिन्होंने हमें जानकारी दी है। मध्य प्रदेश में त्रिस्तरीय चुनाव होना है 2022 मध्य प्रदेश पंचायत चुनाव, जिसके लिए इंदौर में 6 तारीख को मतदान होना है। और इसी कड़ी में आज हम बात कर रहे थे उप जिला nirvachan adhikari प्रतुल सिन्हा जी से, जिन्होंने हमें जानकारी दी है। काफ़ी व्यवस्थाएं यहाँ पर की गई है, साथ ही जो कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का खतरा लगातार मंडरा रहा है उसको लेकर भी इस चुनाव में विशेष व्यवस्थाएं की गई है। आज नामांकन का आखिरी दिन है, तीन बजे तक जो नामांकन भरने के लिए अभ्यर्थी यहाँ पर पहुँच सकते हैं और उसके बाद जो लोग पहुँचेंगे उन उन्हें वापस लौटा दिया जाएगा। तो आज तीन बजे तक या शाम तक ये सारी स्थिति साफ हो पाएगी। छह जनवरी को पहले चरण के मतदान होना है इंदौर में, तो आज नामांकन का आखिरी दिन और विशेष व्यवस्थाएं जो है चुनाव आयोग द्वारा की गई है। DIGIANA NEWS पर खबरें लगातार जारी है, आप बने रहिए हमारे साथ।